गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका triple S A G college की ऑनलाइन क्लासेज में। आज अपने डिस्कस करेंगे cultivation ऑफ काली मिर्च, black pepper की खेती। और इसका सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बॉटनिकल नेम से। Botanical name of black pepper is Piper nigrum, family Piperaceae, chromosome number two N is equal to fifty two, origin Western Ghat of India. इसका जो ओरिजिन है वो वेस्टर्न घाट है, इंडिया के वेस्टर्न साइड में, समुद्र के आसपास एरिया लगता है, उसमें घाट बने हुए हैं। नेक्स्ट है, काली मिर्च को मसालों का राजा कहा जाता है। मीन्स जो काली मिर्च है किंग ऑफ स्पाइसेस इसको कहते हैं। यह एक पेरिनियल एवरग्रीन प्लांट है और ये बेल वाला पौधा है, मीन्स बहुवर्षीय सदाबहार बेल वाला पौधा है। इसकी उपयुक्त वृद्धि के लिए सहारे की जरूरत पड़ती है। बेल वाला पौधा है तो सहारे की जरूरत पड़ेगी इसको। विश्व में काली मिर्च का सबसे अधिक क्षेत्रफल जो है वो इंडिया में है और काली मिर्च उत्पादन में इंडोनेशिया का प्रथम व भारत का दूसरा स्थान है। काली मिर्च के जंगली पौधे डायोसियस तथा मुख्यतः कल्टीवेटेड प्लांट गाइनोमोनोसियस होते हैं। नेक्स्ट, काली मिर्च में कैटकिन टाइप का पुष्पक्रम पाया जाता है। जो इसमें पुष्पक्रम पाया जाता है उसको कैटकिन कहते हैं। काली मिर्च का फल सिंगल सीडेड बेरी होता है। काली मिर्च में गिटनोगेमी के कारण सेल्फ पॉलिनेशन पाया जाता है। मीन्स इसमें फूल खिलने के पहले ही पॉलिनेशन हो जाता है और सेल्फ पॉलिनेशन होता है इसमें। black pepper में पॉलिनेशन हाइड्रोफिली के कारण होता है, वाटर के कारण इसमें पॉलिनेशन होता है। काली मिर्च का खाने योग्य भाग fleshy pericarp and hard endocarp होता है। फूल आने से फल परिपक्व होने तक छः माह का समय लगता है। ये क्वेश्चन पहले आया हुआ है कि फूल आने के बाद में फल लगने तक कितना टाइम लगता है, तो छः माह का समय लगता है। नेक्स्ट डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम, प्रमुख उत्पादक राज्य है। भारत में काली मिर्च के कुल क्षेत्रफल का 94 परसेंट उत्पादन सॉरी भारत में काली मिर्च के कुल उत्पादन का 94 परसेंट उत्पादन जो है केरल में होता है। सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन केरल में होता है। काली मिर्च में पाँच प्रकार के तने पाए जाते हैं। जो इसके तनों के बारे में बात करते हैं, स्टेम के बारे में, तो फाइव टाइप के इसमें स्टेम पाए जाते हैं। ये बड़ा क्वेश्चन भी आ सकता है चार नंबर में या फिर टू नंबर में छोटा क्वेश्चन भी आता है। तो सबसे पहले मेन स्टेम, इसका निर्माण स्टेम कटिंग अथवा सीड से होता है। यह एरियल अथवा एडवांटिशियस रूट की सहायता से किसी पौधे अथवा सहारे पर चढ़ता है। मीन्स जब अपने सीड से या कटिंग से पौधा तैयार करते हैं तो जो पहले मेन स्टेम बनता है इसका, उसके ऊपर एरियल और एडवांटिशियस रूट बन जाती है, जिसके सहारे ये पौधे के ऊपर चढ़ता है। नेक्स्ट सेकंड टाइप है रनर शूट। यह मेन शूट के आधार से निकलते हैं तथा 50 सेंटीमीटर तक सीधे बढ़ते हैं। मीन्स जो मेन स्टेम होता है उससे निकलते हैं ये और 50 सेंटीमीटर तक ऊपर बढ़ते हैं। इससे ज़्यादा ऊपर को नहीं बढ़ पाते क्योंकि इनका स्टेम वीक होता है। वीक होने के कारण ये सीधे नहीं बढ़ पाते। नेक्स्ट फ्रूटिंग ब्रांचेज, इसको प्लेजियोट्रॉप्स बोलते हैं। जो पौधे के ऊपर फ्रूटिंग ब्रांचेज निकलती है। ये दो नंबर में भी क्वेश्चन आता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यह मेन स्टेम की नोड से निकलती हैं तथा इसके ऊपर स्पाइक्स और फ्रूट का निर्माण होता है। मीन्स जो मेन स्टेम होता है इसका पौधे का, उसके ऊपर से निकलती हैं और इसके ऊपर फूल और फल का निर्माण होता है। Next fourth number top shoots. Main stem के कुछ दूरी तक लंबवत बढ़ने के बाद में मेन शूट के सिरे पर झाड़ीनुमा रूप से शाखाएँ निकलती हैं तथा इसी स्थान पर बहुत अधिक संख्या में एडवांटिशियस रूट निकलती हैं। तने का यह भाग टॉप शूट्स अथवा ऑर्थोटॉप्स कहलाता है। मीन्स जो तने का ये भाग होता है इसको टॉप शूट्स बोलते हैं अथवा ऑर्थोटॉप्स बोलते हैं। नेक्स्ट हैंगिंग शूट्स, ये लट, लटकने वाली होती हैं। पूर्ण विकसित बेल की कुछ फ्रूटिंग ब्रांचेज सिरों से विशेष प्रकार के स्टेम के रूप में बढ़ती हैं। जो फ्रूटिंग ब्रांचेज होती हैं वो सिरों से निकलती हैं, उसके सिरों से विशेष प्रकार के स्टेम के रूप में बढ़ती हैं, जो नीचे लटक कर भूमि के समानांतर बढ़ने लगती हैं। इसे जियोट्रॉप्स कहते हैं। मीन्स जो फूल वाली ब्रांचेज होती है उसके सिरे से फिर ब्रांचेज निकलती है तो जो मेन स्टेम के रूप में बढ़ती है और ये नीचे लटकते हुए जब सॉइल तक पहुँचती है तो फिर सॉइल के समानांतर चलने लग जाती है। तो इसको बोलते हैं हैंगिंग शूट्स या जियोट्रॉप्स। नेक्स्ट है क्लाइमेट। यह उष्ण कटिबंधीय बहुवर्षीय पौधा है, मीन्स पेरिनियल प्लांट है। इसकी खेती के लिए अधिक वर्षा वाले, अति आर्द्र तथा उच्च तापमान वाले क्षेत्रों में मुख्य रूप से इसकी खेती की जाती है। इसकी खेती के लिए twenty five to thirty degree Celsius temperature optimum होता है। नेक्स्ट रेनफॉल की बात करें तो 125 टू 200 सेंटीमीटर एनुअल रेनफॉल वाले एरिया में इसको अपने खेती कर सकते हैं इसकी। नेक्स्ट सॉइल की बात करते हैं तो कार्बनिक पदार्थ युक्त चिकनी से बलुई दोमट मृदा इसकी खेती के लिए उपयुक्त होती है। ऑप्टिमम पीएच 4.5 से 6 के मध्य होना चाहिए। Next varieties Pioneer one, Pioneer two, Pioneer three, Pioneer four और पायनियर फाइव वैरायटीज हैं इसकी। नेक्स्ट श्रीकारा, शुभकारा, वडाकम, मालाबार, एक्सल, शक्ति, ये इसकी वैरायटीज हैं। नेक्स्ट हाइब्रिड वैरायटीज की बात करें तो पायनियर वन से लेकर पायनियर सिक्स तक जो वैरायटीज हैं वो हाइब्रिड वैरायटीज हैं। और नेक्स्ट प्रोपेगेशन की बात करते हैं तो कमर्शियली प्रोपेगेशन इसका स्टेम कटिंग और बाई सीड के द्वारा किया जाता है। कटिंग लगाने के लिए शूट्स का मध्य वाला भाग यूज़ किया जाता है। जो शूट का मध्य वाला भाग होता है ऊपर वाला भी रिमूव कर देते हैं, नीचे वाला भी। तो कटिंग को नर्सरी क्यारियों या पॉलीथीन की थैलियों में लगाते हैं। पौधे ट्रांसप्लांटिंग के लिए थ्री मंथ में रेडी हो जाते हैं। मीन्स नर्सरी में लगाएँगे या फिर पॉलीथीन की थैलियों में लगाते हैं तो तीन माह में पौधे रेडी हो जाते हैं। नेक्स्ट है टाइम ऑफ कटिंग। कटिंग कब लगाते हैं तो फरवरी मार्च के मंथ में अपने कटिंग लगाई जाती है। टाइम ऑफ ट्रांसप्लांटिंग, इसके थ्री मंथ आफ्टर मई जून में इसकी ट्रांसप्लांटिंग कर दी जाती है। नेक्स्ट है preparation of land and transplanting. सबसे पहले भूमि को साफ करके थ्री इंटू थ्री मीटर की दूरी पर पचास इंटू पचास इंटू पचास सेंटीमीटर आकार के गड्ढे खोदे जाते हैं होस्ट प्लांट को लगाने के लिए।
क्योंकि जो होस्ट प्लांट के ऊपर ही काली मिर्च ऊपर चढ़ती है, इसको ऊपर चढ़ने के लिए सहारे की ज़रूरत होती है। इसके अलावा कुछ छाया की भी ज़रूरत होती है, पार्शली छाया के लिए, शेडिंग के लिए भी होस्ट प्लांट लगाए जाते हैं। तो इन गड्ढों में मृदा और कंपोस्ट का मिश्रण भरा जाता है। इसके बाद में मुरक्कू, क्रिंजिल या फिर सिल्वर ओक का प्लांट होस्ट प्लांट के रूप में लगाए जाते हैं। इन पौधों के उत्तर की ओर 50 इंटू पचास इंटू पचास सेंटीमीटर के गड्ढे खोदकर काली मिर्च के पौधे लगाए जाते हैं। मीन्स जो इनके उत्तर की साइड में लगाते हैं, पचास इंटू पचास इंटू पचास सेंटीमीटर के गड्ढे खोदकर काली मिर्च की ट्रांसप्लांटिंग मई जून के माह में की जाती है। काली मिर्च के पौधों को वृद्धि की प्रारंभिक अवस्था में इन होस्ट प्लांट से बाँध दिया जाता है। जिस होस्ट प्लांट के साथ में अपने काली मिर्च का पौधा लगाया उसके साथ में बाँध देते हैं, जैसे सिल्वर ओक, मुरक्कू वगैरह। नेक्स्ट है मैन्योर एंड फर्टिलाइज़र। तो पर प्लांट की बात करते हैं अपने, तो टेन के जी F Y M पर प्लांट की ज़रूरत पड़ती है। Next fifty gram nitrogen, fifty gram phosphorus, two hundred gram potash पर प्लांट अपने इसको देते हैं। तो ये सारी डोज जो है अपने पर प्लांट के अकॉर्डिंग है, एक पौधे के ऊपर। नेक्स्ट, प्रथम वर्ष ऊपर लिखी हुई खाद एफ वाई एम का एक बटा तीन भाग डालते हैं, मीन्स तीन किलो के आसपास डालते हैं। दूसरे वर्ष ऊपर लिखी हुई खाद का दो बटा तीन भाग डालते हैं। जो टोटल खाद लिखी हुई है ना उसके बारे में बात कर रहे हैं। इसके अलावा नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश की भी बात कर रहे हैं। तीसरे वर्ष ये पूरी खाद डाली जाती है, मीन्स जो फर्स्ट ईयर है उसमें तीसरा हिस्सा, सेकंड ईयर छियासठ परसेंट और थर्ड ईयर इसकी पूरी डोज डालते हैं जितनी ये लिखी हुई है। जो खाद है ये पंद्रह सेंटीमीटर गहराई में अपने गड्ढों में देते हैं। नेक्स्ट है इरिगेशन। तो विंटर सीजन में छः से सात दिन के अंतर पर तथा समर सीजन में दो से तीन दिन के अंतर पर अपने को सिंचाई करते रहना चाहिए। और सॉइल में हमेशा ही नमी बनी रहनी चाहिए। मृदा में नमी को सुरक्षित रखने के लिए मल्चिंग करते हैं, मीन्स घास फूस की पलवारिंग कर देते हैं, जिससे इसमें ये वीड वगैरह ग्रोथ नहीं करती और मॉइस्चर का कंजर्वेशन होता है। नेक्स्ट अपने हार्वेस्टिंग की बात करते हैं तो हार्वेस्टिंग में एक टेबल बनी हुई है इसमें। एक साइड में लिखा हुआ है प्रोडक्ट, जैसे वाइट पेपर, black pepper जो तैयार करनी है। नेक्स्ट है प्रोडक्ट मैच्योरिटी एट हार्वेस्टिंग, कितना मैच्योर होना चाहिए वो, तो जिस टाइम इसकी हार्वेस्टिंग करते हैं। तो सबसे पहले वाइट पेपर जो बनाते हैं, सफ़ेद मिर्च, इसका छिलका उतार कर बनाते हैं काली मिर्च का, जिससे अंदर से वो वाइट निकलती है। तो वाइट पेपर के लिए फुली राइप अपने स्टेज पर हार्वेस्टिंग करते हैं। नेक्स्ट black pepper के लिए fully mature and nearly ripe, means develop हो जाना चाहिए फल पूरा, बट पूरा राइप नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट ओलेरेसिन के लिए, ओलेरेसिन जो अपने निकालते हैं तो इसके लिए पंद्रह से बीस दिन बिफोर फुल मैच्योरिटी, मीन्स पूरा परिपक्व होने से पंद्रह से बीस दिन पहले अपने इसको हार्वेस्ट कर लेते हैं। ऑयल के लिए भी इसी स्टेज पर अपने हार्वेस्टिंग करते हैं। नेक्स्ट है पेपर पाउडर बनाने के लिए, मीन्स जो काली मिर्च का पाउडर बनाते हैं अपने यूज़ करते हैं। तो fully mature with maximum starch, जब सीड में स्टार्च की मात्रा ज़्यादा होती है और मैच्योर हो जाता है पूरा, तो उस टाइम अपने इसकी हार्वेस्टिंग करते हैं। नेक्स्ट है यील्ड। यील्ड की बात करते हैं तो black pepper vines seven to eight year बाद पूरा उत्पादन देने लगती है। मीन्स जो इसकी बेल है वो सात से आठ सप्ताह बाद, सॉरी ईयर बाद पूरा प्रोडक्शन देने लग जाती है। black pepper production बीस से पच्चीस ईयर बाद कम होने लग जाता है। जब पौधा लगाते हैं तो उसके बीस से पच्चीस साल बाद इसका प्रोडक्शन कम होने लग जाता है। सात से आठ साल बाद आठ सौ से हज़ार ग्राम, लगभग एक किलो के आसपास पर प्लांट अपने को प्रोडक्शन मिलता है। और पर हेक्टेयर की बात करें तो आठ से दस क्विंटल पर हेक्टेयर अपने को black pepper प्राप्त होती है। नेक्स्ट ड्राइंग और रिकवरी की बात करें, black pepper को सुखाते हैं, जब सुखाते हैं तो इसका वेट लॉस होता है, तो black pepper अपने को तैंतीस परसेंट प्राप्त होती है जितना अपने हार्वेस्टिंग करते हैं उसकी। और नेक्स्ट वाइट पेपर की बात करें तो अपने को जो रिकवरी है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट मिलती है। नेक्स्ट black pepper में जो कड़वा स्वाद होता है वो पाइपरिन के कारण होता है, ये एक अल्कलॉइड होता है। बेरी में 1.7 टू 7.4 परसेंट पाइपरिन पाया जाता है, जिसके कारण इसका कड़वापन आता है। नेक्स्ट इसमें अरोमा की बात करें तो इसमें फ्लेवर, अरोमा तथा फ्लेवर के लिए वाष्पशील ऑयल जिम्मेदार होता है। मीन्स इसमें जो वाष्पशील या उड़ने वाला ऑयल पाया जाता है वो इसके लिए जिम्मेदार होता है। नेक्स्ट अपने काली मिर्च का स्वाद मुख्य रूप से ओलेरेसिन के कारण होता है। जो काली मिर्च का स्वाद अपना अपने को वो ओलेरेसिन के कारण होता है। ये थी काली मिर्च की क्रॉप। इसके अलावा इसकी डिजीज और इंसेक्ट जो है बाकी बचा हुआ वो नेक्स्ट अपने ऑनलाइन क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you.